Hello everyone, welcome to my channel. आज की जो हमारी वीडियो है वो बिल्कुल डिफरेंट वीडियो है और आज हम बात करेंगे कि जब हम वॉवेल्स बच्चे को पढ़ाते हैं तो अब उसमें हम आर का यूज़ क्यों नहीं करते हैं। जैसे कि आपने ए टी एट वाले वर्ड्स बच्चे को पढ़ाए हैं, सी बी सी वर्ड्स जब पढ़ाए हैं, ए एम वाले वर्ड्स पढ़ाए हैं, ए डी वाले वर्ड्स पढ़ाए हैं, तो उसमें हम ए आर वाले वर्ड्स क्यों नहीं पढ़ाते या फिर E R, I R, O R, U R वाले वर्ड्स क्यों नहीं पढ़ाते हैं। इसलिए नहीं पढ़ाते हैं क्योंकि जब भी किसी वॉवेल के साथ आर ज्वाइन हो जाता है तो जो उसकी साउंड निकल के आती है वो डिफरेंट होती है। ठीक है, अगर हम बात करें ए आर की, नॉर्मली हमारी ए की साउंड होती है ए, लेकिन जब वो आर के साथ आ, मिल जाएगा तो उसकी जो साउंड होगी वो आ की आवाज़ आएगी, जैसे कार, फार। ठीक है, लेकिन जब हम ए को किसी और कॉन्सोनेंट के साथ यूज़ करते हैं तो वो वर्ड जो साउंड आती है वो आती है ए की, CAT, ए की आवाज़ आती है। ठीक है, अब बात आती है ई आर की। ठीक है, ई आर क्या होता है? ई आर, I R और you are, ये तीन VOWELS ऐसे हैं जब आप आर के साथ इनको ज्वाइन करोगे तो इनकी आवाज़ सेम निकलेगी। जैसे अर, अर की आवाज़ निकलती है इनकी जब आप ई को आर के साथ जोड़ोगे। तो हम कुछ वर्ड्स देख लेते हैं। ये देखिए, हम जब ए आर करेंगे तो आर की आवाज़ निकलेगी, farm, start, shark, charge, hard. ठीक है, लेकिन जब हम ई आर, I R और you are, आप तीनों वर्ड्स देख लो, इनकी आवाज़ जो निकलेगी वो अ की अर की आवाज़ निकलेगी, वाटर, शर्ट, हर्ट। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ जाती है कि बच्चा इसमें डिफ्रेंशिएट कैसे कर पाए। तो उसके लिए बच्चे की रीडिंग स्किल्स पर आपको बहुत ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा, आपको रीडिंग पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा और जैसे जैसे आप उसकी रीडिंग को एनहांस करोगे धीरे धीरे वो इस चीज़ को कवर अप भी कर लेगा। उसके बाद बात आती है ओ साउंड वर्ड्स की। ओ साउंड वर्ड्स को क्या कैसे पढ़ें? Short, corn, horn, form, sort. तो आप देख सकते हैं जब हम ए को आर के साथ मिलाएंगे तो आर्म की आवाज़ निकलेगी, farm, start, shark, charge, hard, cart, dart. इस तरीके से काफ़ी सारे वर्ड्स बन सकते हैं। आप बच्चे को रीडिंग बहुत अच्छे से कराइए। और सबसे बड़ी बात है जब हम VOWELS और कॉन्सोनेंट्स की बात करते हैं तो उसका जो एक एक्सेप्शन आपको सब जगह मिलेगा, एक्सेप्शन हर किसी का होता है। और ये जो आर साउंड वर्ड्स होते हैं, यहाँ पर आर क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है VOWELS को, इसीलिए जब वो कंट्रोल कर रहा है तो वो बॉस बना हुआ है, इसीलिए इसको हम बॉसी आर भी कहते हैं और rcontrolledvowels भी हम इनको कहते हैं। ठीक है, और रही बात कि हर जगह आपको एक्सेप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर भी आपको एक्सेप्शन ज़रूर मिलेगा। एक्सेप्शन क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि है ज़ीरो, ठीक है। ज़ीरो में क्या है, हम ई आर को अर ना पढ़ के ईरो पढ़ रहे हैं, ज़ीरो। तो एक्सेप्शन हर जगह है। यहाँ पे ई आर को हमने क्या पढ़ा है, ज़ीरो, ठीक है। ऐसे ही हीरो, ठीक है, यहाँ पे भी सेम कंडीशन है, हमने ई आर को डिफरेंट तरीके से पढ़ा है। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है अर्थ। अर्थ में ए आर है लेकिन हम आर नहीं पढ़ रहे हैं, जो प्रोनाउंसिएशन है वो डिफरेंट है। तो ये कुछ एक्सेप्शंस हैं और इसके अलावा और भी काफ़ी सारे एक्सेप्शंस हैं जो हर एक कॉन्सोनेंट और वॉवेल के जब आप पढ़ेंगे तो उनके साथ मिलेगा। और जैसे जैसे आपकी रीडिंग स्किल्स एनहांस होती रहती हैं, रीडिंग पे आप बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, तो बच्चे की जो रीडिंग स्किल्स हैं वो बहुत ज़्यादा एनहांस हो जाती हैं और ये सब जो कमियां हैं हमारी दूर हो जाती हैं और धीरे-धीरे हम इन सब चीज़ों को समझने लगते हैं। लेकिन जब आप स्टार्ट कर रहे हैं, बच्चे को पढ़ा रहे हैं, तब ये सब चीज़ें बच्चों को सिखाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम बेसिक्स तो बच्चे को पढ़ा देते हैं लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, किस लिए हो रहा है, वो पता होना भी बहुत ज़रूरी है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। That's all, thank you.